अस्सलाम वालेकुम, I am Asad Raja, mathematics teacher, tutoria.pk। इस वीडियो लेसन में हम जो क्वेश्चंस और आंसर्स हैं Exercise 15 के, चैप्टर नंबर 15 Pythagoras Theorem, उसको हम डिस्कस करेंगे। Pythagoras Theorem के बारे में हम ये बात जानते हैं कि अगर एक राइट एंगल ट्राइंगल है और उसके अंदर साइड्स की जो लेंथ्स हैं small a small b small c है, तो जो फार्मूला है पाइथागोरस का वो है c square equal to a square plus b square. ये फार्मूला हम क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व करने के लिए अप्लाई करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1, पार्ट नंबर 1, हमने वेरीफाई करना है। असल में यहाँ पर लेंथ्स दी हुई हैं, ए जो है वो 5 सेंटीमीटर है, बी जो है वो 12 सेंटीमीटर है और सी जो है वो 13 सेंटीमीटर है। ये तीन लेंथ्स हैं किसी ट्राइंगल की साइड्स की। हमने ये प्रूव करना है कि जो ट्राइंगल बन रही है वो राइट एंगल ट्राइंगल है। तो राइट एंगल ट्राइंगल के लिए हम Pythagoras Theorem को वेरीफाई करवाएंगे। अगर Pythagoras Theorem वेरीफाई हो गया वो राइट एंगल ट्राइंगल है। अगर वो राइट एंगल ट्राइंगल है तो लाजमी बात है कि Pythagoras Theorem को सेटिस्फाई करेगी। तो फार्मूला जो है हम ये बात जानते हैं, फार्मूला है c square a square plus b. तो अब यहां पर पुट कर दें सी की वैल्यू, 13 का square is equal to 5 square plus 12 square. क्या आ जाएगा 13, 169 is equal to 25 plus 144। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो 169 है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो यहां पर भी 169 ही होगा। तो ये ट्रू हो गया, सेटिस्फाई हो गया। This implies triangle A B C is a right angled triangle. तो इस पार्ट में हमने फार्मूला अप्लाई किया और फार्मूला जो है वो वेरीफाई हो गया, तो वो ट्रू हो गया, वो वैलिड हो गया, वो होल्ड कर गया। तो हमने ये कहा कि जो ट्राइंगल है ये राइट एंगल ट्राइंगल है। क्वेश्चन नंबर 1 का एक पार्ट और सॉल्व करते हैं। अब यहां पर मैं पार्ट नंबर 4 सॉल्व करूंगा।
पार्ट नंबर 4 के अंदर ए की जो लेंथ दी हुई है वो 16 सेंटीमीटर दी हुई है, बी की जो लेंथ है वो 30 सेंटीमीटर है और सी की जो लेंथ है वो 34 सेंटीमीटर है। हम अगेन फार्मूला अप्लाई करेंगे इसके अंदर। फार्मूला है C square A square plus B square. तो इसके लिए अब हम वैल्यूज पुट करेंगे। Put values of A B C in formula. Formula में वैल्यूज पुट कर दें तो क्या सी की जगह क्या पुट करेंगे, 34 का स्क्वायर इज इक्वल टू ए की जगह ए की वैल्यू पुट कर दें यानी कि 16 का स्क्वायर और बी की जगह पर बी की वैल्यू यानी कि 30 का स्क्वायर। सिंप्लीफाई कर लें, 34 का जो स्क्वायर होता है ये होता है 1156, 16 का स्क्वायर होता है 256 और 30 का स्क्वायर होता है 900। तो यहां से अब जब ऐड करेंगे इन दोनों को, इन दोनों को ऐड करेंगे तो सेम आंसर आएगा 1156। तो ये ट्रू हो गया। This implies triangle A B C is also a right angled triangle. Question number 1 में हमें ए, बी और सी की वैल्यूज गिवन थी, उनको हमने फार्मूले में पुट किया, सिंप्लीफाई किया और हमारे पास आंसर जो है वो वेरीफाई कर गया। इसका मतलब ही हुआ कि इन इसके अंदर जो पार्ट नंबर 1 और पार्ट नंबर 4 है उनमें ये बोथ केसेस में जो ट्राइंगल है ये राइट एंगल ट्राइंगल है। बाकी पार्ट्स भी इसी पैटर्न पे सॉल्व हो सकते हैं। Thank you.